Hello friends, welcome back to my channel. Friends, Diwali में जलाए हुए दियों को बिल्कुल भी बेकार समझ के ना फेंके। मैं आपको पूजा घर में डेली यूज़ के लिए बहुत ही बढ़िया दिया स्टैंड बनाना बताऊंगी। इसे बनाने के लिए आपको एक बड़ा दिया चाहिए और एक छोटा, जिस तरह का मैंने लिया है। आपने क्या करना है कि दो मिट्टी के दिए ले लेने हैं, एक बड़ा और छोटा, और दोनों को अंदर बाहर से अच्छे से पेंट कर लेना है। देखिए जिस तरीके से मैंने किया है। आप इस दिया स्टैंड को बनाने के लिए पुराने या नए दिए का इस्तेमाल कर सकते हो। बस आपने एक बात ध्यान में रखनी है कि एक मिट्टी का दिया बड़ा लेना है और एक छोटा। इससे क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छा दिया स्टैंड बनकर तैयार होगा। आपको जो भी कलर पसंद हो या आपके पास जो कलर है आप उसे कर सकते हो। तो देखिए मैंने दोनों को कलर करके तैयार कर लिया है। अब इन्हें सूखने के लिए रख देना है और एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा लेना है और कार्डबोर्ड पे हार्ट शेप बनाना है और फिर कट कर लेना है। और इसी साइज़ में कलर पेपर भी काट लेना है। आप यहाँ पे अलग-अलग तरह के कलर पेपर भी काट सकते हो। अगर आप कलर पेपर नहीं चिपकाना चाहते तो आप यहाँ पे पेंट का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे पेपर चिपका दिया है। अब क्या करना है कि इनको इस तरीके से आपस में जोड़ देना है, जिस तरीके से मैं इनको जोड़ रही हूँ। अभी मैंने तीन हार्ट आपस में जोड़े हैं और फिर दो जोड़कर रख लूँगी और जो दो बच जाएंगे उनको कैसे हमने ज्वाइंट करना है इसको आपने ध्यान से देखना है। अभी देखिए एक हार्ट का पीस लेना है और ये जो तीन हार्ट वाला पीस है इसके नीचे इस तरीके से हमने इसको चिपका देना है। अब ऊपर वाली साइड हमने ग्लू लगाना है और फिर दो पीस लेने हैं और इनको इस तरीके से नीचे वाली साइड चिपका देना है। और ये जो एक पीस बच गया इसको भी ऊपर वाली साइड में इस तरीके से चिपका देना है। तो देखिए इस तरीके से हमारा ये बनकर तैयार है। अब ईयरबड्स लेनी है और दोनों साइड में अच्छे से इसको पेंट कर लेना है और फिर देखिए इनको सूखने के बाद इस तरीके से कट कर लेना है। देखिए मैंने अलग अलग कलर में बड्स को तैयार किया है। अब ले लेने हैं डेकोरेट सितारे। अगर आपके पास डेकोरेट सितारे नहीं है तो आपने क्या करना है कि ग्लिटर सीट ले लेने हैं या कलर पेपर और उन्हें अपना मनपसंद शेप देकर काट लेना है और इस तरीके से चिपका देना है, तो वो भी बहुत अच्छे लगेंगे। तो देखिए मैंने सितारों को अच्छे से चिपका लिया है। अब क्या करना है कि ईयरबड्स जो हमने काट कर रखे हैं उनको इस तरीके से ऊपर वाली साइड में अच्छे से चिपका देना है। तो देखिए मैंने ईयरबड्स को भी अच्छे से चिपका लिया है और ये कितना ही सुंदर लग रहा है। अब क्या करना है कि छोटे दिए को लेना है और इस पे इस तरीके से एक कार्डबोर्ड चिपका देना है। कार्डबोर्ड चिपकाने से क्या होगा कि दिए आपस में अच्छे से चिपक जाएंगे। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से चिपका लिया है। अब ये बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेगा। ये दिया स्टैंड इतना बढ़िया बनकर तैयार होगा, आपको दिवाली पर दिया स्टैंड बाहर से खरीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब देखिए हमने इसको अच्छे से ग्लू लगा लेना है और इस तरीके से हमने इसको चिपका देना है। ये बहुत अच्छे तरीके से बनकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हो। Thanks for watching.